नमस्कार, आपके साथ मैं हूं मलिका मल्होत्रा और चलिए अब बात करते हैं लुधियाना धमाके की, जिससे जुड़े बड़े अपडेट्स लगातार सामने आ रहे हैं। लुधियाना धमाके में आईईडी का इस्तेमाल होने का शक है। ब्लास्ट की जगह से हाई ग्रेड विस्फोटक बरामद हुआ है। ये पुष्टि नहीं हुई है कि ये आरडीएक्स है या नहीं। मौके से टैटू वाला एक शव मिला है। बब्बर खालसा पर धमाका करने का शक जताया जा रहा है। सूत्रों के मुताबिक धमाके की खुफिया खबर थी। खालिस्तान समर्थक संगठन और आईएसआई की साजिश का इनपुट भी था। तो ludhiana blast का आतंकी कनेक्शन अब डिकोड हो रहा है। सुरक्षा एजेंसियां, जांच एजेंसियां लगातार तफ्तीश में जुटी हैं और एक एक सबूत को खंगाला जा रहा है। हर एंगल से इस पूरे मामले की जांच की जा रही है। सूत्रों के हवाले से जो जानकारी मिल रही है वो लगातार ग्राफिक्स के जरिए भी आपको बता रहे हैं। भीड़ वाली जगह और अहम ठिकाने पर आईईडी से धमाके की जानकारी पहले से ही थी। दिसंबर में राज्य खुफिया एजेंसी ने आगाह किया था, चेताया था। ब्लास्ट में आईईडी के इस्तेमाल का फिलहाल शक जताया जा रहा है। ब्लास्ट की जगह से हाई ग्रेड विस्फोटक बरामद हुआ है। तो ludhiana blast का आतंकी कनेक्शन और इससे जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं। दो तस्वीरें देखिए, कोर्ट ब्लास्ट के पीछे किसकी साजिश हो सकती है, क्राइम सीन की ये तस्वीरें हैं। आईईडी धमाका, बब्बर खालसा पर इस धमाके का शक। तो चुनाव से पहले आखिर कौन दहलाना चाह रहा है पंजाब को? पंजाब में शांति भंग करने की कोशिश आखिर किसकी, किसकी साजिश? मेरे सहयोगी सत्येंद्र जुड़ गए हैं मेरे साथ। सत्येंद्र का रुख करते हैं। सत्येंद्र, पहले तो आप ये बताइए कि क्या क्या अहम जानकारी अब तक सुरक्षा संगठनों के पास पहुंच चुकी है और साथ ही एक बड़ी साजिश का ये साजिश की ओर ये इशारा कर रहा है।
मलिका देखिए, अभी तक जितनी भी जांच हुई है और जो सबूत मिले हैं और जिस तरह से जांच आगे बढ़ रही है, इसमें कोई भी दो राय या शक की गुंजाइश नहीं रही है, बल्कि ये पुख्ता होता जा रहा है कि ये एक टेरर मॉड्यूल था, एक आतंकी हमला था जो किसी ना किसी तरीके से विफल हो गया। अभी तक की जो एनएसजी, एनआईए और पंजाब पुलिस ने जांच की है, उसमें निकलकर सामने ये आ रहा है कि ये जो शख्स था वो वॉशरूम के अंदर इस बम को असेंबल कर रहा था, ऑपरेट करना चाहता था और उसी अफरा तफरी में ये बम का धमाका बाथरूम में हो गया। आपको ये भी बताना चाहूंगा कि आज विंटर वेकेशन शुरू हो गई है, कल अदालत का आखिरी दिन था और प्रत्येक दिन 25 से 30 हजार लोग इस अदालत में आते हैं। पंजाब की सबसे ज्यादा जनसंख्या वाला जिला लुधियाना है और विधानसभा चुनाव सर पर है, तो जाहिर सी बात है ये एक किसी बड़ी वारदात को अंजाम देना था।
और अभी तक जो जानकारी मिली है उसके मुताबिक एक फोटो भी मिला है, जो शख्स था उसके चिथड़े चिथड़े उड़ गए, उसके हाथ पर एक धार्मिक जिसे खंडा कहते हैं उसका टैटू बना हुआ है।
जी।
तो कुल मिलाकर जो तार हैं वो इस दिशा में भी आगे बढ़ रहे हैं कि ये खालिस्तानी मॉड्यूल तो नहीं था, क्योंकि पिछले काफी दिनों से पाकिस्तान की तरफ से जिस तरीके से हथियार ड्रोन के माध्यम से आ रहे हैं।
बिल्कुल सत्येंद्र, बहुत जरूरी होगा जांच एजेंसियों की इस पूरे मामले की तह तक जाना, क्योंकि चुनाव नजदीक हैं और ऐसे में जब पहले ही अंदेशा जताया जा चुका था, पहले से ही चेतावनी जारी कर दी जा चुकी थी कि इस तरह का कोई अटैक हो सकता है, तो इतनी बड़ी लापरवाही क्यों और इतनी बड़ी मात्रा में विस्फोटक लेकर आखिर कोई कोर्ट परिसर में गया कैसे? तमाम सवाल है जिनकी जांच अभी जारी है। लुधियाना धमाके में आईईडी का इस्तेमाल होने का शक है और इस ब्लास्ट पर पंजाब के मुख्यमंत्री चन्नी ने क्या कुछ कहा और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल का क्या कुछ कहना है, सुनाते हैं आपको।
ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਬਿਲਕੁਲ ਕਲੀਅਰ ਕਰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਅਮਨ ਵਿਵਸਥਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਭੰਗ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏਗੀ। ਸਰਕਾਰ ਹਰ ਟਾਈਮ ਇਸ ਗੱਲ ਵਿੱਚ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਸਾਡੀ ਪੁਲਿਸ ਜਿਸ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਹੈ, ਉਹ ਸક્ષਮ ਹੈ ਹਰ ਕੁਝ ਕਰਨ ਦੇ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਕਿਹੜੀਆਂ ਏਜੰਸੀਆਂ ਹੈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਡਿਸਟਰਬ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀਆਂ ਜਾਂ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਡਰਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀਆਂ ਜਾਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਡਰਾ ਕੇ ਵੋਟਾਂ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀਆਂ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਬੜੀ ਛੇਤੀ ਖੁਲਾਸੇ ਹੋ ਜਾਣਗੇ।
कुछ लोग पंजाब का माहौल खराब करना चाहते हैं। कुछ लोग हर बार चुनाव से पहले इस तरह की साजिश रचते हैं। पिछली बार उन्होंने मौड़ में बॉम्ब ब्लास्ट करवाया था, पर पंजाब के 3 करोड़ लोग एक मुट्ठी की तरह एक हैं। यही एकता कुछ लोगों को हजम नहीं हो रही, इसलिए ये लोग माहौल खराब करने की कोशिश कर रहे हैं। उन लोगों की किसी भी साजिश को पंजाब के लोग किसी भी कीमत पे कामयाब नहीं होने देंगे। हमें एक साथ खड़े रहना है, एक दूसरे का हाथ पकड़ के रखना है।
तो ब्लास्ट पर सियासी बवाल भी।
Aaj Tak बेमिसाल 20 साल।